Hey guys, welcome to my channel. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे पीरियोडिक टेबल यानी आवर्त सारणी को कैसे याद रखें। बहुत ही बेहतरीन तरीक ट्रिक आपको बताऊंगा जो आपके आगामी एग्जाम के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होगा। सो वीडियो को टी लास्ट तक देखिएगा। आज के इस वीडियो में हम लोग एक से इक्कीस एलिमेंट विद ट्रिक याद करने का तरीका बताऊंगा। ट्रिक के साथ कैसे याद रखें, सबसे सटीक और सबसे हल्का ट्रिक मैं बताने जा रहा हूँ। बिल्कुल अच्छे से आप वीडियो को दो मिनट देखना, उसके बाद आपको समझ में आ जाएगा how important this session is for you. उसके बाद दोस्तों मैं ग्रुप का स्पेशल आपको ट्रिक, अ, बनाकर अपलोड करूंगा, साथ साथ पीरियड का, लेंथेनाइड और एक्टेनाइड का भी मैं ट्रिक देने वाला हूं। ये पीरियोडिक टेबल का पार्ट वन है। अब हम लोग सबसे पहली बात एक से बीस तक, एक से इक्कीस तक ही एलिमेंट क्यों याद कर रहे हैं, तो एक से इक्कीस तक अक्सर पूछा जाता है, इसका एटॉमिक नंबर और साथ में एटॉमिक मास भी पूछे जाते हैं। जो अपने पास, चलिए हम लोग देखते हैं ट्रिक को। जो ट्रिक है दोस्तों, है ही लफड़ा बेटा बाप कॉम्बिनेशन, नो अदर फ्रेंडशिप ने ना मिलेगी आलसी पिया से कल और किसी काने से। इसे कैसे याद रखना है आप ट्रिक देख सकते हैं अपने स्क्रीन पे। पहले आप इसे आप स्क्रीनशॉट ले लें, उसके बाद मैं समझाऊंगा। इसे दो सेंटेंस में याद रखिए। पहला सेंटेंस है ही लफड़ा बेटा बाप कॉम्बिनेशन। बेटा बाप कॉम्बिनेशन में लड़ाई झगड़ा होते रहता है, उसमें मैं बनाया हूँ है ही लफड़ा बेटा बाप कॉम्बिनेशन, पहला सेंटेंस। दूसरा सेंटेंस, नो अदर फ्रेंडशिप ने ना मिलेगी आलसी पिया से कल और किसी काने से। यानी कहने का मतलब कोई फ्रेंडशिप या फिर other friendship other than you, कोई दूसरा फ्रेंडशिप कोई कल किसी आलसी पिया से और किसी काने से कल नहीं मिलेगी। तो अपने को याद हो गया है ही लफड़ा बेटा बाप कॉम्बिनेशन, पहला सेंटेंस। दूसरा सेंटेंस है नो अदर फ्रेंडशिप, यानी कोई फ्रेंडशिप ने ना मिलेगी आलसी पिया से कल और किसी काने से। ठीक है, काने यानी काने व्यक्ति से, किसी काने व्यक्ति से नहीं मिलेगी, नहीं आलसी पिया से, किसी तरह का नो अदर फ्रेंडशिप। ठीक है, इसे याद कर लीजिए, बहुत ईजी तरीका से याद हो जाएगा ये। अब इसे सजाना कैसे है, देखिए, है का मतलब हाइड्रोजन, ठीक है, ही का मतलब हीलियम हो गया, लफड़ा का मतलब लिथियम जिसका एटॉमिक नंबर तीन होता है, बेटा का मतलब बेरिलियम, बाप का मतलब बोरॉन, कॉम्बिनेशन का मतलब हो गया कार्बन, नो का मतलब नाइट्रोजन से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, अदर का मतलब ऑक्सीजन से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, फ्रेंडशिप का मतलब फ्लोरीन। एक सेंटेंस कॉम्बिनेशन तक एक सेंटेंस कंप्लीट हो गया, यानी कार्बन तक हम लोग याद कर लिए। उसके बाद सीक्वेंस चलता है नो अदर फ्रेंडशिप ने ना मिलेगी आलसी पिया से कल और किसी काने से। इसे दो से तीन बार आप दो दिन में दो से तीन बार, दो से चार बार देख लीजिएगा इसे, तो आपको बहुत ही बेहतरीन तरीका से आपके माइंड में याद हो जाएगा। सिंपल है, है ही लफड़ा बेटा वो आप कॉम्बिनेशन नो अदर फ्रेंडशिप ने ना मिलेगी आलसी पिया से कल और किसी काने से। ने का मतलब नियॉन से रिप्रेजेंट किए हैं, उसके बाद ना का मतलब सोडियम जिसका एटॉमिक नंबर ग्यारह होता है, मिलेगा का मतलब मैग्नीशियम हो गया, और आल का मतलब आलसी में आल का मतलब एल्युमिनियम और सी का मतलब सिलिकॉन, पिया से फास्फोरस हो गया, से से सल्फर, सी एल यानी कल से क्लोरीन और आ और से आर्गन। किसी यानी पोटेशियम, किसी का मतलब पोटेशियम, के से पोटेशियम, और काने, काने का मतलब हो गया कैल्शियम, का से काने लिखा है, का से कैल्शियम, से से स्कैंडियम। कितना इजी ट्रिक है। और मैं यहाँ पे ट्रिक में भी आपको रेड लाइन से अंडरलाइन कर रखा हूँ, जो मतलब है का मतलब हीलियम हुआ, सॉरी हाइड्रोजन, ही का मतलब हीलियम, लाफरा, ला, लाफरा में ला का मतलब लिथियम, और बेटा में बे का मतलब बाप, बे का सॉरी बेटा में बे का मतलब बेरिलियम, और बाप में बा का मतलब बोरॉन। कॉम्बिनेशन में सी का रिप्रेजेंट कर रहे हैं कार्बन से, नो से नाइट्रोजन, एक सेंटेंस में यहाँ तक हो गया कॉम्बिनेशन तक। उसके बाद नो से नाइट्रोजन, अदर से ऑक्सीजन, सिर्फ पहला लेटर देखिएगा, एफ से फ्रेंडशिप यानी फ्रेंडशिप से फ्लोरीन, ने से नियॉन, ना से आर, ना से सोडियम, मिलेगी से मैग्नीशियम, आलसी से आल से एल्युमिनियम, और इसमें सी से सिलिकॉन को रिप्रेजेंट किए हैं, और पिया से फास्फोरस, से से सल्फर, कल यानी सी एल से क्लोरीन, कल से, और और से ऑर्गन, किसी से आ, किस, किसी में की से पोटेशियम, काने से, काने में का से कैल्शियम, से से स्कैंडियम। और जनरली दोस्तों आपसे जो पूछा जाता है वो एक से बीस तक आपसे इसका एटॉमिक नंबर जनरली पूछा जाता है कि लिथियम का एटॉमिक नंबर क्या है, बेरिलियम का एटॉमिक नंबर क्या है, एल्युमिनियम का एटॉमिक नंबर क्या है, सिलिकॉन का एटॉमिक नंबर क्या है। तो आप इस ट्रिक से बहुत ही ईजी तरीके से याद रखिएगा। उसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो मैं लेकर आऊँगा वो आपके लिए लेकर आऊँगा ग्रुप का, तो ग्रुप का मैं आपको बता दूं, जैसे 18 ग्रुप होते हैं, प्रत्येक ग्रुप कैसे याद रखना है ट्रिक से, मैं ट्रिक आपको बहुत ही बेहतरीन और इजी ट्रिक बताऊंगा। सो नेक्स्ट वीडियो भी ज़रूर देखिएगा। लास्ट में ज़रूर बताइएगा कि ये ट्रिक आपको कैसा लगा, और वीडियो को जितना से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, ताकि मैं मोटिवेट होकर नेक्स्ट वीडियो आपके लिए लेकर आ सकूं। धन्यवाद, जय हिंद।